हेलो एवरीवन, आज है सिक्स जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं TV18 broadcast और Network18. देखिए, बहुत जल्दी इन दोनों का मर्जर होने वाला है और 93 रुपीज़ का शेयर है Network18 का और 54 रुपीज़ का शेयर है TV18 का। पिछले एक महीने में तेज़ी है यहाँ पर और ख़ास करके देखा जाए तो पिछले एक हफ्ते में आई है। पचास रुपये से ये भागा ज़रूर है, 54 पे आया है पिछले एक हफ्ते में कह लो। और सेम चीज़ Network18 को लेकर भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पर भी अच्छी तेज़ी है, 87 से 93 रुपीज़ पर पहुंचा है। एक साल में Network18 का शेयर 44% का ग्रोथ दिखा चुका है। लोअर लेवल से कंपेयर करेंगे जो कि पचास रुपए का था उससे कंपेयर करेंगे तो भाई साहब ग्रोथ जो है वो तकरीबन तकरीबन 80-85% का ज़रूर है। सेम चीज़ TV18 को लेकर देखें तो पिछले एक साल में 46% का ग्रोथ है, लेकिन लोअर लेवल सत्ताईस रुपये से कंपेयर करें तो पैसा डबल तो कर दिया है इसने। शानदार तेज़ी देखने को मिल रही है, बात करेंगे उसके बारे में भी। लेकिन जो बड़ी अपडेट्स यहाँ पर है वो इनके मर्जर को लेकर, हालांकि ये पुरानी खबर है लेकिन आप ये समझो कि मर्जर के बाद क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर पॉसिबल हो सकती है। यहाँ पर जो TV18 broadcast जो है वो मर्ज होने वाला है नेटवर्क, Network18 में, 1.2 बिलियन डॉलर की ये डील होने वाली है। और यहाँ पर आप देखो तो रिलायंस को ये काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा to expand the reach and cut cost. जाहिर सी बात है जब मर्ज हो जाएंगे तो कहीं ना कहीं जो कॉस्ट कटिंग है वो भी यहाँ पर देखने को मिलेगी। अभी भैया Network18 TV18 देखा जाए तो भैया दोनों अलग-अलग वर्टिकल्स के तौर पर काम कर रहे हो, मतलब कर रहे होंगे, लेकिन बाद में धीरे-धीरे इसको मर्ज भी करा जाएगा। और यहाँ पर देखा जाए तो देखो जियो सिनेमा जो भाई साहब ओटीटी में धमाल मचा रहा है वो भी इसी का पार्ट है, ठीक है। तो the all stock deal will consolidate Mukesh Ambani's own Reliance broadcast and digital business, which include business news portal Money Control भी इन्हीं का पार्ट है, स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म जो जियो सिनेमा कह लो वो भी यहाँ पर इन्हीं का पार्ट है, and two film said in exchange. तो यहाँ पर देखा जो दो फर्म है उन्होंने ये सारी चीज़ें बताई है। तो देखा जाए तो चीज़ें बेहतर डेफिनेटली यहाँ पर होने वाली है और कहीं ना कहीं हेल्प ही मिलने वाली है इन सारी चीज़ों के ज़रिए। और यहाँ पर देखो Network18 will issue 100 share of every 172 shares of TV18। तो सिंपल सी बात है, जिनके पास TV18 के शेयर्स है उनको Network18 के शेयर्स मिल जाएंगे। कितने मिलेंगे तो रेशियो यही है कि अगर आपके पास TV18 का 172 शेयर्स है उसके बदले में आपको 100 शेयर्स Network18 के मिलेंगे और बाकी का ये TV18 dissolve हो जाएगा यहाँ पर और बेहतर होगा ये। और जहाँ तक बात करें इसके वॉल्यूम को लेकर तो देखो बड़ी क्वांटिटी में ट्रेड हो रहे, 5 करोड़ से के मतलब ऑलमोस्ट 5 करोड़ के शेयर यहाँ पर ट्रेड होते नजर आए थे TV18 broadcast में। कंपनी में अगर आप देखोगे तो TV18 broadcast में कंपनी के जो नंबर्स थे वो रेवेन्यू ग्रोथ थोड़ा बहुत आया ज़रूर है, खास करके जियो सिनेमा ने काफ़ी ज़्यादा हेल्प यहाँ पर कराई आप कह सकते हो। इनके प्रॉफिट्स देखो तो हालांकि डिक्लाइन ज़रूर आए हैं, इनके प्रॉफिट क्वार्टरली अगर आप देखो तो पहले बढ़े थे और जून में देखो बढ़ने की वजह भी ये थी कि भाई साहब जियो, ठीक है, आईपीएल, तो वो चीज़ होती है यहाँ पर, बाद में वापस से डिक्लाइन ज़रूर आया है। लेकिन दिसंबर से उम्मीदें ज़्यादा है मुझे, खास करके दिसंबर से और उसके बाद मार्च और जून से उम्मीदें ज़्यादा रहेगी, क्योंकि देखो इलेक्शन का टाइम था, दिसंबर क्वार्टर जो था वो इलेक्शन का टाइम रहा था। जो अलग अलग स्टेट्स इलेक्शन जो हुए अभी हाल फिलहाल में राजस्थान में हो गए, तो वो इलेक्शन का टाइम था, तो वहाँ पर एड रेवेन्यू एटलीस्ट बढ़ने चाहिए थे। सेम चीज़ अगर आप बात करोगे यहाँ पर तो मार्च और जून का भी मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि इलेक्शन का टाइम और आईपीएल का टाइम इनको हेल्प ज़रूर करेगा जो एडवर्टीजमेंट रेवेन्यू है वो बढ़ने में। सेम चीज़ अगर आप प्रॉफिट को लेकर भी देखोगे तो इनके प्रॉफिट में अभी लास्ट क्वार्टर में लॉस हुआ ज़रूर था 80 करोड़ का, लेकिन चीज़ें बेहतर होगी यहाँ पर। अगर आप वैल्यूएशन के बारे में देखोगे तो इसका जो पीई है वो 98 का महंगा है इसका। कोई भी एनालिस्ट यहाँ पर खरीदारी करने की बात नहीं कर रहा है, लेकिन देखो मैं पहले भी बोल चुका हूँ, मैं अब भी कहूँगा, इवन पिछले छः महीने से मेरी कमेंट्री है TV18 broadcast में और Network18 में कि खरीदारी कर सकते हो, दिक्कत की बात नहीं है जब तक इलेक्शन ख़त्म नहीं हो जाते, जब तक इलेक्शंस नहीं आ जाते, लोकसभा इलेक्शन नहीं आ जाते, तब तक मुझे इसका चार्ट जो वो पॉजिटिव लगता है। क्योंकि इलेक्शन के टाइम पे भाई साहब सारी पॉलिटिकल पार्टीज जो है कि वो बड़े बड़े खर्चे करने वाली है, उसका कहीं ना कहीं फ़ायदा होगा, जो मीडिया कंपनीज़ है उसको फ़ायदा डेफिनेटली उसको मिलने वाला है। इसके अलावा जियो सिनेमा भी एक बहुत ही इंटीग्रल पार्ट यहाँ पर होने वाला है इन सारी चीज़ों में, और ख़ास करके जी एड रेवेन्यू वहाँ पे और ज़्यादा बढ़ेंगे जब आईपीएल के टाइम पर चीज़ें बेहतर होती आपको नज़र आएगी। और अभी अगर आप देखो जो धीरे धीरे देखा जाए तो भाई साहब चीज़ें जो है वो एटलीस्ट बॉलीवुड की मूवी भी अच्छा परफॉर्म कर रही है। अभी हाल फिलहाल में मूवी आ रही है, फाइटर मूवी आ रही है, उसका भी भैया जो वाईकॉम 18 का ही प्रोडक्शन है, और वाईकॉम 18 किसका है, इन्हीं का है, ठीक है। तो वो चीज़ें भी ध्यान में रखिए। और हालांकि अच्छा परफॉर्म अगर बॉलीवुड मूवीज़ करेगी तो फ़ायदा होगा, लेकिन अगर नहीं करेगी तो दिक्कत भी यहाँ पर होगी। शेयर होल्डिंग को लेकर अगर बात करी जाए यहाँ पर TV18 में तो प्रमोटर के पास 60.40% की होल्डिंग है, 3.10% म्यूचुअल फंड के पास है, डोमेस्टिक के पास कुछ भी नहीं है। एफ आई यहाँ पर 8.56% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं, रिटेल और अदर की मिलाकर 27.94% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। हालांकि ये सितंबर क्वार्टर का शेयर होल्डिंग पैटर्न है, दिसंबर का अभी तक आया नहीं है। वहाँ पर देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि कौन खरीद रहा था, कौन बेच रहा था, क्योंकि देखो आने वाले टाइम में इस कंपनी में बहुत कुछ होने वाला है, खास करके जो मर्जर जो है वो बहुत बड़ा प्रोसेस होने वाला है। और मर्जर के बाद कहीं ना कहीं जब सब कुछ एक साथ मर्ज हो जाएगा, जैसे कि अगर बात करी जाए Network18 और TV18 की अगर हम बात करने जाए तो Network18 का जो शेयर है उसका अगर आप देखो तो नेगेटिव में पी है, क्योंकि भैया इनके फाइनेंशियल उतने बेटर नहीं है, लगातार कंपनी लॉस कर रही है। 60 करोड़ का लॉस था सितंबर में, फिर 38 करोड़ का लॉस हुआ, फिर 36 करोड़ का लॉस हुआ। रेवेन्यू भी देखो तो 2000 करोड़ 3000 करोड़ के आसपास के है ज़रूर, लेकिन अगर मर्ज हो जाएंगे तो कहीं ना कहीं चीज़ें बेहतर होगी इनके लिए। कहीं ना कहीं जो कॉस्ट कटिंग वाली जो मामले हैं, मतलब जो कॉस्ट कटिंग का जो है वो यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसके अलावा बहुत सारी जो वर्टिकल्स है उसको एक मेन स्ट्रीम लाइन पे जोड़ दिया जाएगा। जैसे कि अगर आप देखो दोनों कंपनी का मिला के अगर आप देखोगे तो कलर्स टीवी जो है अलग अलग रीजनल लैंग्वेजेस में इनका है, एम टी वीज़ की बात कर लो यहाँ पर, ठीक है। और इसके अलावा अगर हम बात करें Network18, कई सारे न्यूज़ चैनल्स हैं यहाँ पर, अलग अलग जो लैंग्वेजेस है वो वो यहाँ पर इन्हीं के हैं। इसके अलावा मनी कंट्रोल हो गया, बुक माई शो हो गया, इसके अलावा जियो सिनेमा हो गया, यहाँ पर कई सारे वर्टिकल्स हैं, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं चीज़ें आने वाले टाइम में सारी की सारी मेन स्ट्रीम करी जाएगी। और देखो एडवर्टीजमेंट रेवेन्यू जो है वो डेफिनेटली इलेक्शन के टाइम पे बढ़ते हैं, ऐसा हम सब जानते हैं। तो कहीं ना कहीं वो चीज़ और वो न्यूज़ हेल्प करेगी जब ये खबरें आना शुरू हो जाएगी और मर्जर की जब अपडेट्स बीच बीच में आएगी वो वो भी इनको हेल्प करेगी। जहाँ तक Network18 में देखोगे तो 75% प्रमोटर के पास है, बड़े इंस्टीट्यूशन में बहुत कम क्वांटिटी डोमेस्टिक के पास है, जैसे कि म्यूचुअल फंड के पास 0.04% है, डोमेस्टिक के पास कुछ भी नहीं है। एफ I 5.64% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं। रिटेल और अदर के मिलाकर 19.33% की होल्डिंग है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर यहाँ पर 5.18% की क्वांटिटी लेकर बैठे हैं। देखिए ओवरऑल अगर मैं बात करूँ Network18 को लेकर तो कंपनी डेफिनेटली फंडामेंटली उतनी ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है, लेकिन अगर मैं इसका क्लियरली लॉन्ग टर्म का विजन देखूँ, जो कि भैया रिलायंस यहाँ पर अज्यूम करके चल रहा है कि किस तरीके से मीडिया में इनको किंग तो बनना है, ठीक है। तो Network18 और TV18 को अगर मर्ज करते हैं तो कहीं ना कहीं मीडिया सेक्टर में कह सकते हैं कि एक बड़ी कंपनी के तौर पर ये उभरने वाले हैं और एडवर्टीजमेंट रेवेन्यू को भी ये हेल्प करेगा आने वाले टाइम में। इलेक्शन का तो भैया आने ही वाला है। इसके अलावा देखा जाए तो जियो सिनेमा जो जो ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स है वहाँ पर ये काफ़ी बड़ी बेट ले रहे हैं। अभी तो देखो जियो सिनेमा आपके लिए फ्री है, लेकिन कल को उसको भी चार्जेबल लगा सकते हैं। हालांकि ओनली हॉलीवुड कंटेंट आपके लिए जो जो सब्सक्रिप्शन है वो सिर्फ हॉलीवुड कंटेंट के लिए है, लेकिन कल को अगर इंडियन कंटेंट पर भी अगर ये एक सब्सक्रिप्शन फ़ीस लेना शुरू कर देंगे तो कहीं ना कहीं एक बड़ा रेवेन्यू ग्रोथ यहाँ पर कह लो जंप आपको देखने को मिल सकता है। अगर दोनों का पहले मर्ज हो जाएगा उसके बाद मुझे लगता है कि जियो सिनेमा को बहुत अग्रेसिवली पुश करा जाएगा। हालांकि अभी भी हो ही रहा है, लेकिन जो मोनेटाइजेशन वाला सेगमेंट है उसको लेकर ये मैं मान के चल रहा हूँ। तो यहाँ पर यही कहूँगा कि नज़र रखिए इन कंपनियों के ऊपर, दोनों ही कंपनियों के ऊपर इलेक्शन का डेफिनेटली फ़ायदा यहाँ पर मिलने वाला है। Buy on Dips के मौके आपको ढूंढने चाहिए कि देखो एक बड़ी तेज़ी दिखाएगा ज़रूर, बाद में कुछ टाइम के लिए कंसोलिडेट करेगा, फिर दौड़ने के लिए तैयार हो जाएगा। तो नज़र होनी चाहिए दोनों को लेकर। हालांकि मर्जर को लेकर अभी तक कोई डेट सामने नहीं आई कि कब मर्जर होगा, लेकिन उम्मीद करते हैं कि बहुत जल्दी इनका मर्जर हो जाएगा और चीज़ें बेहतर हो, हो सकती है इनके लिए। और इलेक्शन तक तो मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि देखो यार मीडिया कंपनी फोकस में रहने वाली है, तो नज़र वहाँ पर होनी चाहिए। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और TV18 Broadcast और Network18 कौन सा शेयर आपको पसंद है वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। अगर आपने इन्वेस्ट करके रखा हो तो वो कमेंट में लिख के जरूर बताएगा। जियो सिनेमा पर आपको क्या लगता है कि आने वाले टाइम में ओ टी टी में खास करके इंडिया में एक बड़ा प्लेयर बन पाएगा कि नहीं, वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.